करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के लिए आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोग कहीं ना कहीं किसी ना किसी बुक से करंट अफेयर्स जरूर पढ़ रहे होंगे, लेकिन हम लोग यहाँ पर करंट अफेयर्स के टॉप टेन प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने प्रैक्टिस सेट को और देखते हैं किसमें कितना है दम। तो आज का हमारा जो पहला प्रश्न है उसमें लिखा गया है, प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष जो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है वो आपका 11 जुलाई को मनाया जाता है। ये तारीख जो है अभी भी कुछ दिन पहले ही गुजरी है। आगे बढ़ते हैं 12 नंबर पर, किसने स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया है? तो स्वनिधि महोत्सव का जो शुभारंभ किया गया है वो हरदीप सिंह पुरी के द्वारा किया गया है। आपका विकल्प डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। और इससे पहले के यानी एक नंबर से दस नंबर के प्रश्न जो है हम लोग कल सॉल्व कर चुके हैं। तो कल वाली वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो उसको जाके ज़रूर देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे का निधन हो गया है? तो बहुत ही फेमस व्यक्ति थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बहुत ही बेहतरीन ये मित्र थे। और ये कहाँ के थे भैया सबको पता है, ये आपके नाम से ही यहाँ पर क्लियर है, ये जापान से के प्रधानमंत्री थे। आगे बढ़ते हैं चौदह चौदह नंबर पर, खारची महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये जो खारची महोत्सव है ये आपका त्रिपुरा में मनाया जाता है। विकल्प डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। और आप लोग एक काम करिएगा कि हम प्रश्न पढ़ रहे हैं, विकल्प आपको पढ़ना है, विकल्प पढ़ के जो भी विकल्प आपको सही लगे उसको कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा, ठीक ना भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने चौदह लोगों को राष्ट्रसभा के लिए मनोनीत किया है, कौन इनमें शामिल नहीं है? तो इन चार नामों में कौन राज्यसभा नहीं जा रहा है इस बार? तो यहाँ पर जो आपका विकल्प डी लिखा गया है सुरेश खदाव, ये आपका विकल्प डी बिल्कुल गलत है। गलत का मतलब ये हमारा बिल्कुल सही है, इन्हें राज्यसभा नहीं भेजा जा रहा है। बाकी के आपके जो तीन नाम हैं वो राज्यसभा के लिए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, जी ट्वेंटी के लिए भारत का नए शेरपा कौन होंगे? तो यहाँ पर सोलह नंबर में आपका जो विकल्प होगा वो विकल्प होगा आपका कौन सा? अमिताभ कांत। विकल्प भी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, अफ्रीकी संघ 9 जुलाई 2022 को अपनी कौन सी वर्षगांठ मनाएगा? तो 9 जुलाई 2022 को अफ्रीकी संघ की जो है वो कुल मिला के आपकी 25वीं वर्षगांठ मनाई जाएगी, यानी कि बी वाला विकल्प यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 18 नंबर पर, चर्चा में रहा बरोआ माइट क्या है? तो वरोवा माइट जो है वो एक प्रकार का क्या होता है भैया, परजीवी होता है। कहाँ पर है? विकल्प डी में है, तो ये विकल्प डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं अपने 19 नंबर के प्रश्न पर, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस संस्थान में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान का उद्घाटन किया है? तो तिहान का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है?
ये आपके हैदराबाद में किया गया है, आईआईटी हैदराबाद, यानी कि विकल्प सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। और आज के अपने आखिरी प्रश्न पर बढ़ते हैं। इस आखिरी प्रश्न में लिखा गया है, स्टार्टअप इकोसिस्टम की सहायता पर राज्यों की रैंकिंग 2021 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य की श्रेणी में शामिल हैं। तो सबसे अच्छे प्रदर्शन करने वाली राज्यों की श्रेणी में कौन से दो राज्य हैं स्टार्टअप के मामले में? तो वो आपका गुजरात और कर्नाटका है, यानी कि यहाँ पर आपका विकल्प डी बिल्कुल सही रहने वाला है। तो इस प्रकार से इस प्रैक्टिस सेट में हम लोगों ने टोटल 10 प्रश्नों को सॉल्व किया है। इन 10 प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और रोज़ सुबह छः बजे तैयार रहिएगा करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के लिए। इस प्रकार से रोज़ अगर 10 प्रश्नों को आप सॉल्व करेंगे तो एक दो महीने में आपको पूरी करंट अफेयर्स रट जाएगी। इसके अलावा आप किसी ना किसी बुक से करंट अफेयर्स जरूर पढ़ते रहिए, क्योंकि जब पढ़ेंगे तभी तो यहाँ आंसर आप बता पाएंगे। तो इस प्रैक्टिस सेट का मुख्य उद्देश्य यही है कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उनमें से आपको कितनी याद हैं, ठीक ना भैया। और जो भी आपकी आगामी परीक्षाएं हैं उन सभी के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।